दोस्तों यहां पर मुंबई का बोट लगा और यहां से मुंबई स्टार्ट होती है यह पूरी दुनिया कुमाने की बात कर रहे हैं अब तक इसमें ब्लॉग में एक बार भी गेट वाउप हंजा दिखाए निकास करें तो दोस्तों यह है काफी पुराना और काफी प्यारा य दूस्तों यहां पर सारा सामान वैसे लोगा रुको तो को लाबा मार्केट से मैंने यह चोटे-चोटे जुम के लिए बोलो मुझे मेरे जानू के साथ बैट के अच्छा लग रहा है तो दोस्तों मेरे अबबा के साथ रहने का यही फाइदा है मतलब अबा के साथ तो रहन स्कूल के तरफ से दिवाली की चुटिया खातम हो जाए हमने सुचा कि चला पूरी फैमली के साथ रेडियो करके काफी दिनों बात कहीं घूमने चलते हैं तो आज हम बहुत स्पेशल जगा घूमने जाएंगे तो बहुत स्पेशल जगा है वो है गेटवे आप इंडिया औ अब तक अभी व्लोग में भी नई दिखाया है मुंबई का स्पेशल जेटव ऑफ इंडिया तो आप लोगों का आज दिखाएंगे नियू जगा और दोसे लोगों को इसमें सूद पहना है तो माई आने में लोगों सूद पहना है गंदे गंदे और मेरे पास सूद नहीं ह आपना इस्पेशल चॉपल है तो मुझे पता रहता है इसलिए मन दोने के लिए रखा था भी लोग तैयारी बना लिए लोग पापा चॉपल पहलो है यह मारा जूता है तो दोस्तों आप हम लोग आप चुते और जाने हैं स्टेशन की तरफ निकि हम जादा तर लोगा टे पहाना भी कम लगे और मुंबाई में ट्राइवलिंग के लिए सबसे अच्छा लोकल ट्रेन ही है अलब जाओ कम बजट में भी अराम से पैठा पर पॉट जाओ और थोड़ा सा भी इनका मसला रहता है वो भी मतलब अपना जगा बना लोग कैसे भी कड़के वह तो होई जा देख सकते हो कितनी है तो लोकल ट्रेन में जाओ शुबा हो शाम हो फ्विंडी पॉर वाइस सेवें ही आपको यहां भीड देखने मिलेगी अभी अपना चिप्स भी खोल लिया और हम अभी चप चिप्स खाई गए है यह लोग है हमारे साथ खाते हैं बाहर की चीज़े और मुंबाई में जो लक रहते हूं तो यक ना एक बार अपने जिंदगी में जरूर में ट्रावल किऊंगे लेकिन आप मेंसे कितने लोगों जो लोकल ट्रेनर काभी ट्रेवल्स नहीं है कीए रिस तो दोस्तो अब हम आचुके थो की स्टेशन और यहां से सिपोल और यहा तो दोस्तों गेट वाफ इंडिया जाने के लिए हमने एक सी पकल ली है और अभी हम जाएंगे तो दोस्तों यह है काफी पुराना और काफी प्यारा यह सिस्टी स्टेशन तो इसका नाम पहले था विक्टोरिया टर्मिनल और अब इसका नाम है चत्रपती सिवाजी महराज ट यह पूरी दुनिया को माने की बात कर रहा है अब तक इसमें व्लॉग में एक बार भी गेट वाफ इंडिया दिखाया है निकास तरी बार गया तो है लेकिन आज तब दिखाया थोड़ी नहीं तो क्योंकि जब गया था तब मैंने यूटूब पर वीडियो बनाना चालू ह तो तसकी नहीं किया था तब मैं ट्क तॉपर वीडियो बनाता था था इस अब बोलो तक रहो को अब एक दर यूटा एक। तो दोस्ता आप देखो यहां की भीड कितनी ज्यादा भीड हो रही है इस वाग क्योंकि छुट्टिया चल रहे हैं सब लोग आया है गुमने यहां से होती है आप देख सकते हैं हैं चले ओश्फ करते हैं देखो कितनी जादा भीड है बहुत चारे लोग निकल रहे हैं बहुत चारे लोग जा रहे हैं और safety reasons के लिए यहां पर ड्रोन भी ले जाना मना है तो कोई ड्रोन शॉट में ले सकते हैं और यहां बैक के चेकिंग भी होती है तो मम्मी भी अपना बैक स्कैन करवा कर आ गई है जो दोस्तों अब हम फाइनली गेटवे ओफ इंडिया आ चुके और गेटवे ओफ इंडिया कितना प्यारा दिख रहा है और यहां आपको स्पेशली फोटोग्राफर जरूर देखेंगे जो की फोटो खीचाइंग बोलेंगे फोटो खीचने हम गेटवे ओफ इंडिया तो वैसे कई बार आ चुके हैं लेकिन जब से हमने व्लॉग शुरू किया तब से हम पहली बार और आपको पहली बार दिखाएंगे कि टिक टॉक जब बनाते थे तब बहुत बार आई तो गेट्व इंडिया के सामने भी हमने टिक टॉक मनाया था साधिम ने डांस करके बनाया था एक दमबर्स साधिम तो आज भी डांस बनता है नहीं आज काली व्लॉगिंग करेंगे आप देखो यहां कि इतनी पब्लिक है दिवाली के चुट्टियां चल रही है जिस वजे से भीड है लेकिन यहां पर आपको हर दिन भीड मिलेगी क्योंकि यह काफी फेमस पॉट गूमने के लिए और संसेट जब होता है तब और भी साधा प्यारा लगता है और दोस्तों मुआ यहां पूरणा षालम यहां थिए लगीन से यंहरे तो हरे लडा नहीं है जाना यह तो यह तक्कındaki इतना बड़ा है और यह मेरे पापा शॉर्ट बलेलाग बना रहे और में लॉंग व्लोह बनाए रहूंcias यह पर चलती हैं तो देखो कि मृटो ना ओट कर सकते की इतनी साथ पेड़र बहुत लंबी लाइन लगी चोटी साथ में बड़ी बड़ी शिप भी आगे है है और यां से आपको रूट से घाए आप यहां बहुत हैं यहां बहुत चारी बोट हो और बहुत सारी लाइड है और साधिम को वह भाली रायड करनी करनी हैं लेकिन देडिन करवा हैंließen से फैमल्य कर सकते हैं और वाली है उसने ैमिल जा सकती है जो सी है ECU इस वीendash हॉपका काहते हुआ लोग गया है दोस्तों यहां पर मुंबई का बोड लगा और यहां से मुंबई स्टार्ट होती है और बताओ मुंबई के स्टार्टिंग में क्या किया है लोगो ने यह रखो ठूक करते हैं तो दोस्तों आप यहां पर इसनी लंबी लाइन जो देख रहे हो यह किसी और चीज नहीं जब कि बोट के लगी है तो देख सकते हो कि टिकेट लेने तो लोग इतने देड़ से वेट कर रहे होंगा जब पापा के साथ मैं आई थी पहले फस्स टाइम चाज़ करके घूमने के लिए पहले पापा यहीं लेकर आए तो अब दादी मैं और पापा तुम लो नहीं थे और फिर पापा कैमेरे से पोटो भी चाहिए जो तुम लोग पोटो अब देखते हों तो आपको हमको पोटो लगा कर देखेंगे वीडियो में आप देखने ना वो सब छोड़ो खोलो यह बैक पॉसके अंदर तुम लोग के लिए एक सर्प्राइज है ये लो कले जी कबाब चलो निकालो सब खाओ जाओ जाओ कि अ कर देखें केट वे ओफ इंडिया में लाइट जल्दी नेकिन अभी नहीं चल रही और आप देख सकते हो ताज होटल तो एकदम मस्क दिख रहा है ये वाला भी और ये वाला भी और भीड़ भी उतनी है कम हुई नहीं है लेकिन अभी हम लोग चलते है बाहर और यही गेट वेंडिया से अलिफ्रांट और अलिबाग भी जा सकते हैं लेकिन इसके लिए में सुबा आना पड़ेगा सुबा सुबा यहां से बहुत सारी फैरी निकलती है जिस पर बैट रह कि हम जा सकते है तो इंशालला जिसे दिन अलिफ्रांट भी जाएंगे अलिबाग जानेगा तो हमारा व हमने प्लान एक्जिक्यूट नी किया तब हमने आमरा ले लिया पकड़ी ले और कैरी ले और इसमें से मुझे कैरी सबसे ज़्यादा पसंद है तो दोस्तों आप शाम के टाइम पर कारीब से देख सकतो किसना अच्छा लग रहा है लाइट जल चुकी है और ताज होटल एक दिन इंचाहला अंदर भी जाएंगे इंचाहला अब साम होने के बाद यहां लाइड भी तलने लगी गेटवाफ इंडिया में और अब देख सम्तों कि इतने सारी बोट है कितना मस्त दिख रहा है और हम इस बार तो बोट पर बैठे नहीं अगली बार आएंगे तो पै ओडिया की जाएंगे तो अब हम आपे चाना और सेंग ले रही है तो चाना और सेंग बहुत टेस्टी होता है तो दोस्तों अब हम घूमते खुमते आ चुके हैं ताज होटल के पास एक जूस की शोप पे और यहां से पापा के लिए हमने में बापा कर लिया कि पापा ने उसना कुछ भी खाया थाने तो बाहर आते नहीं ओखाता नहीं पीने के लिए भी कोई चीज जल्दी नीमील pictures some thanback to schaffen पशुत मम्नें कामणा निया है इलाए यह अहां हमारे लिए घुज кеटित डुज तो बाप पाइप से नैं भी बाते वोगैने जूस और ये गाड़ा है मैंगो का श्वेक है क्योंकि तो पापा ने निया इसके उपर कि पनी है अब भी परगर और जूस के साथ मैं नम्मी ने सेंडविच भी बंगा लिया तो आभी मम्मी खाएंगी खाओ पूर रहें मैं को कुछ नी खाने का मैं नहीं ऐसलिए मैं नी खा रहा हूँ नहीं मैं नि खांगा दोस्तो गेटवे ऑफ इंडिया गुमने के पाथ हम आ चुके कुलाबा मार्केट में हेलो आपको सस्ता में लोग बेचते हैं उसको पहले महंगा करके बताते हैं तो आप लोग को यहां पे कम भी करवाना पड़ेगा तो जिने बार गेनिंग आती हम वे आओ को लाबा मार्केत और स्ट्रीट शॉपिंग करके जो दिला है यह जब को दिला यह कंछ कि नहीं समझते मुझे नऑ दिलारे जिलाओं पता हो की सब पशने पसंदें तो यह वह तक नहीं दिला रहें मुझे हैं कि ना मसमस मिल रहे हैं दिला दो नहीं है इसमें कौन सा बड़े लोग को लावा मार्केट से मैंने ये चोटे-चोटे जुन के लिए तो दूस्तों मेरे अब्बा दो मेरे के साथ रहने का यही फाइदा है कि अब्बा मुझे सब जगाप गुवाड़े रहते हैं सब चीज के बारे में इंफोर्मेशन देते रहते हैं और हम बापा बढ़ा और दोस्तों इसी रोड पे मंतराले और पापा को तो हर जगह गुमना है बोलते हैं चलो मंतराले घूमते हैं मंतराले को घूमने के तक है और आप हम आ चुके हैं कुपरीज बैंड स्टेंड उधान चालो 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 यहां यहां पर देखिए ग्रीन दिवाली लिखा हुआ है दिवाली खतम हो गई लेकिन आप लोगों को फिर से एक बर एपी दिवाली और यहां बहुत बढ़ा कंदिल भी बेना है और मुझे लगा कि कंदिल मोतियों से बना है दूर से देखने में तो वैसा ही लग रहा था लेकिन यह कंदिल प्लास्टिक की बॉटल से बना है पानी की जो छोटी छोटी बॉटल होती उससे बनाया गया है चिताब प्यारा लग रहा है और उसके अंदर पेंट किया गया है इसी लेना लिखाया कि ग्रीन दिवाली सेलिब्रेट करो टाकि पल्यूशन ना हूँ दोस्तों गार्डन में आ कि यह जूला मुझे हिलता हुआ दिखा फकका इस पर कोई बूत है लो बूत बैड भी गया कोई बात नहीं यहां एक और जूला है यह सारे तो नहीं हिल रहे हैं सिर्फ वह माला जूला क्यों हिल रहाता है वाई चोटे मिया बड़े मिया सुभान अल्ला हुआ हुआ है हिसलो साधीन बता एक्थूजास करने से क्या होता है हमारी बाडी फीट रहती है चांचेश काम हो जाते है और 따라 होते हैं टाइयर वाले चैर पर कैसा लग रहा है आपको अच्छा लग रहा है मां अज़लाब बैठ ए तो बैठ तर अच्छा लग रहा है इसमें फीर चीज में अब जानु नहीं बोलते हैं साधिम के बापा बोलते हैं लेकिन सीधी सी बात है भाई माहें अपने छूटी बेटे से जाधा प्यार करती है तो साधिम के बापा बोलती रहती है करते हैं करते हैं आप बताईए आप बच्चों को भी असी लगता है अरे लगे जब करोगे तो दोस्तों यह है यहां का हाइप जहां पर सारे बॉंबे हाइप नहीं हुआ है बॉंबे ही है मुंबई नहीं हुआ है बॉंबे हाय कोट है यहां सारे मुकदमे लड़े जाता है तब हम लोग सीधा चर्च गेट सब्वे से होते हुए सेशन जाएंगे चलो चलते हैं यह नास्ट चॉप है यहां ट्रेडा करके रुखती है इससे बनाएक है इसको और हमा आपनी के साथ मज़ा आया उमीद आप लोग को भी हमारे व्लोग पसंद आया होगा बहुत दिन बाद हमने लॉंग वीडियो भी बनाई तो अगर आपको अच्छी लगयो हमारी लॉंग वीडियो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब भी आपके जाना मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लोग में और अभी हम जा रहे हैं सोने क्योंकि बहुत ज्यादा थक चुके हैं थैंक यू बाइए